काव्या, बस करना यार, कितनी देर पढ़ेगी? और तू मोबाइल चलाना बंद कर, कितनी देर मोबाइल चलाएगी? अच्छा जी, मेरी बिल्ली और मुझी से मैं आऊं। <laughs> अरे कुछ पढ़ ले, अगले हफ्ते से एग्जाम्स हैं। हाँ तो अभी तो पूरा हफ्ता बाकी है, अभी से क्यों टेंशन लेनी एग्जाम्स की? अच्छा जी, और एक दिन पहले पढ़ के तू बन जाएगी डॉक्टर। वो देखा जाएगा, और वैसे भी मुझे नहीं बनना कोई डॉक्टर वॉक्टर। अच्छा तो नीलू मैडम जिंदगी में क्या करना चाहती हैं? मैं तो स्टोरी राइटर बनना चाहती थी यार। तो फिर ये एमबीबीएस किस लिए? बस मम्मी पापा की जिद थी इसलिए आ गई। बस किसी तरह पास हो जाओ, फिर लिखनी तो मुझे कहानियां ही हैं। अच्छा, अ, वैसे कुछ लिखा है अभी तक? नहीं यार, आइडियाज तो बहुत आए, लेकिन मैं अपनी पहली कहानी कुछ हट के लिखना चाहती हूँ, कुछ ऐसा जो लोगों के लिए इंस्पिरेशन बन जाए। काव्या और नीलू पक्की सहेलियां थीं। दोनों एक साथ एमबीबीएस की पढ़ाई कर रही थी। इसके अलावा हॉस्टल में एक दूसरे की रूम पार्टनर भी थी। नीलू बस अपने माता पिता की खुशी के लिए डॉक्टर बन रही थी, जबकि काव्या के लिए ये उसका सपना था। सुनना, एक बात तो बता। हाँ बोल, क्या बात है? मुझे पता है तू गोल्ड मेडलिस्ट बनेगी। <laughs> अरे नहीं यार, ये इतना आसान भी नहीं है। सारा दिन तो पढ़ती रहती है, अब और क्या करेगी? अच्छा ये तो बता, जब तू डॉक्टर बन जाएगी तो क्या करेगी? लोगों की सेवा करूंगी, उनका इलाज करूंगी। मैं भी यही चाहती हूँ और मेरी माँ की भी यही इच्छा है। और हाँ, डॉक्टर बनने के बाद मैं किसी को भी अपनी बच्ची को कोख में मारने नहीं दूंगी। बड़े दुख की बात है कि हमारे देश में अभी भी सबको बस बेटा चाहिए, बेटियां अभी भी लोगों को बोझ लगती हैं। नहीं यार, अब ऐसा नहीं है। अब हम दोनों को ही देख ले, कितने अच्छे कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं। तेरे और मेरे पापा मम्मी की सोच तो ऐसी नहीं थी ना। नीलू की बात सुनकर काव्या गहरी सोच में पड़ गई। तभी उन दोनों की ड्यूटी का कॉल आ गया। दोनों ने अपने अपने कोट पहने और अस्पताल चली गई। नीलू और काव्या एमबीबीएस कोर्स के फाइनल सेमेस्टर में थी, तो हर रोज उनकी ड्यूटी सरकारी अस्पतालों में लगती थी। और फिर उसी दिन, काव्या, काव्या जल्दी कर, इमरजेंसी है। अरे पर हुआ क्या? अ, केस क्या है? एक प्रेग्नेंट औरत आई है, लास्ट टाइम में बच्चा बस आने को है, पर उस बेवकूफ ने पता नहीं क्या खा लिया है। कहती है वो बच्चे को जन्म नहीं देगी। हैं? बच्चे को जन्म नहीं देगी मतलब? अब मुझे क्या पता यार। शालिनी मैम कहाँ है? मुझे नहीं पता, जल्दी कर यार, वरना वो मर जाएगी। अब ये तू ही कर सकती है। नीलू जानती थी कि उस औरत और उसके बच्चे को अब सिर्फ काव्या ही बचा सकती थी। काव्या झट से उस औरत को ऑपरेशन थिएटर ले गई और फिर कुछ देर बाद, कितनी प्यारी बच्ची है तुम्हारी, क्यों इसकी और अपनी जान लेने पर तुली थी तुम? हम्म? मैडम, सारे लोग आप जैसे नहीं होते। मेरे घर वालों ने पता लगा लिया था कि मैं एक बेटी को जन्म देने वाली हूँ। उन्होंने इसे मारने की कोशिश की। मैं अपने मायके चली गई थी, लेकिन वहां भी उन लोगों ने मेरा पीछा नहीं छोड़ा। अब उनके हाथों मरने से तो अच्छा था कि <laughs> तो अब तुमने क्या सोचा है? मैडम, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा। वो लोग मेरी बच्ची को मार डालेंगे। मैं अपनी बच्ची को पालना चाहती हूँ, आपकी तरह डॉक्टर बनाना चाहती हूँ। अच्छी बात है, तो फिर तुम्हें इसके लिए सबसे लड़ना होगा। पर मैं अकेली कैसे? जैसे मेरी माँ ने लड़ाई लड़ी थी। खैर, तुम खुद को अकेला मत समझो, मैं हूं तुम्हारे साथ। जिस वक्त काव्या उस औरत को हिम्मत बंधा रही थी तब नीलू भी वहीं थी। फिर शाम को हॉस्टल में। काव्या, तू उस औरत से क्या कह रही थी? यही कि उसे अपनी बच्ची के लिए खड़ा होना चाहिए। नहीं, तू अपनी माँ के बारे में बोल रही थी कुछ। अब छोड़ ना यार, कुछ और बात करते हैं। नहीं, तू मुझे नहीं बताएगी। अगले ही पल काव्या की आंखों में आंसू आ गए। उसने आंसू पोंछते हुए कहा, यार मेरे पापा की फैमिली है ना, बड़े ही पुराने ख्यालों की है। उन्हें हमेशा से ही बेटे चाहिए थे, पर भगवान ने उन्हें पहली संतान बेटी ही दी। वो तू है? नहीं, मेरी दीदी सरिता दीदी। फिर तू आई? नहीं, मेरी छोटी दीदी कविता दीदी। ओ शिट, फिर क्या हुआ? तीसरे बच्चे के रूप में जब मैं पैदा हुई तो मेरे पापा और उनके पूरे परिवार ने मुझे मार डालने की बात कही। अरे बाप रे, फिर तू बची कैसे? मेरी माँ ने मुझे बचाया। थैंक गॉड, अच्छा हुआ आंटी थी वहां। यार तेरी माँ तो रियल में सुपर हीरो है, मुझे कब मिलाएगी उनसे? <laughs> बस अगले महीने हम सबको डिग्री मिलेगी ना, तब, प्रॉमिस। देखते ही देखते एक महीना गुजर गया। नीलू और काव्या की पढ़ाई पूरी हो चुकी थी और अब दोनों को डिग्री मिल रही थी। काव्या को गोल्ड मेडल मिला क्योंकि उसने पूरे कॉलेज में टॉप किया था। फिर मंच पर गोल्ड मेडल पहने खड़ी काव्या ने बड़े गर्व से कहा, आप सबका शुक्रिया, पर आज मैं यहाँ अगर खड़ी हूं तो अपनी माँ की वजह से। अब मैं अपनी माँ को स्टेज पर बुलाना चाहती हूँ। सरिता दीदी प्लीज आओ ना। काव्या की बात सुनकर पूरा हॉल शांत हो गया। सरिता काव्या से सिर्फ पांच साल बड़ी थी और वो कहीं से भी देखने में काव्या की माँ नहीं लग रही थी। और फिर, ये मेरी बड़ी दीदी हैं, इनका नाम सरिता है, पर ये मेरी दीदी नहीं मेरी माँ है। मुझे तो मेरे माँ बाप ने अनाथ आश्रम में छोड़ दिया था क्योंकि बोझ थी मैं उन पर, लेकिन मेरी दीदी ने मेरा साथ कभी नहीं छोड़ा। अपनी शादी के बाद वो मुझे अनाथ आश्रम से वापस लेकर आई और जब ससुराल वालों ने इनका साथ नहीं दिया तो इन्होंने मेरे खातिर अपना बसा बसाया घर भी छोड़ दिया। इतना कहकर काव्या ने अपना गोल्ड मेडल उतारकर अपनी बड़ी बहन सरिता के गले में पहना दिया और पूरा हॉल तालियों की गड़गड़ाहट से गूंज उठा। पास ही खड़ी नीलू भी खुशी से ताली बजा रही थी।
जड़ी बूटी ले लो, बाल बढ़ाने वाली जड़ी बूटी सिर्फ़ पाँच रुपए में।
बाल बढ़ाने वाली जड़ी बूटी सिर्फ़ पाँच रुपए में, जरा देखो तो। सुधा को अपने बाल बढ़ाने थे, उसके लिए अब वो कुछ भी कर सकती थी। उसने बूढ़े आदमी से जड़ी बूटी खरीद ली। उस आदमी ने कहा,
इस जड़ी बूटी को ज़ोर ज़ोर से पीसना, पीसने से तेल निकलेगा, उस तेल को सोने से पहले अपने बालों पे लगाना।
जड़ी बूटी लेकर सुधा घर चली गई। तभी सुधा जड़ी बूटी पीस कर तेल निकालकर और उसे अपने सर पर लगाकर सो गई। और अगले दिन सुबह नींद से उठने के बाद उसने देखा उसके सर पर जितने भी बाल थे वो सब झड़ गए हैं। सुधा ये विश्वास नहीं कर पा रही थी। कहते हैं लड़कियाँ लंबे बालों में ही अच्छी लगती हैं, लेकिन सुधा के बाल बचपन से ही छोटे थे, उसके बाल बढ़ते ही नहीं थे। ऊपर से वो सांवली भी थी और दूसरी ओर उसकी बहन राधा के लंबे और घने बाल थे और राधा गोरी भी थी, इसीलिए राधा बचपन में हमेशा सुधा को चिढ़ाती थी। तू तो मेरी सगी बहन नहीं है, तुझे तो माँ और पापा रास्ते से उठाकर लाए थे, नहीं तो तू इतनी बदसूरत कैसे है? ये सुनकर सुधा हमेशा रोती थी। माँ पापा देखो ना राधा क्या बोल रही है, माँ पापा देखो ना। राधा और सुधा की माँ शमिता कहती थी, रो क्यों रही है सुधा, राधा ने कुछ गलत तो नहीं कहा, तू बदसूरत है, तेरे सर पर बाल भी नहीं है, मुझे ऐसी बेटी नहीं चाहिए थी। सुधा का पिता भी उससे प्यार नहीं करता था। सुधा को हमेशा हर किसी से नफरत ही मिलती थी। ऐसे ही बड़ी हुई सुधा हर रोज वो रात को रोती थी और भगवान से प्रार्थना करती थी, हे भगवान कुछ चमत्कार करवा दीजिए, मेरे पैर तक लंबे बाल उगा दीजिए, प्लीज भगवान प्लीज। और इसी तरह सुधा और राधा दोनों जवान हो गए। आज सुधा को लड़के वाले देखने के लिए आने वाले हैं। सुधा आईने के सामने बैठकर तैयार हो रही है। उसके सर पर अभी भी ज्यादा बाल नहीं है। वो आईने में अपने आप को देख ही रही थी कि तभी उसकी माँ आ गई और ताने मारना शुरू कर दिया। यहाँ ऐसे बैठे रहने से कुछ नहीं होगा, जल्दी जल्दी करो, नहीं तो ये लड़का भी हाथ से चला जाएगा। वहां राधा आ गई और बोली, माँ मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है कि आप मुझसे पहले इस भूतनी की शादी क्यों करवाना चाहती हो। राधा बेटी, इस भूतनी को तो पहले विदा करना पड़ेगा, नहीं तो बाद में कौन इससे शादी करेगा। एक बार बस ये सर से उतर जाए, उसके बाद मैं तेरे लिए बहुत अमीर और अच्छा लड़का ढूंढ कर लाऊंगी। माँ आप सभी मुझसे इतनी नफरत क्यों करते हो? आखिर मैंने किसी का क्या बिगाड़ा है? तेरे सर पर बाल नहीं है सुधा, तू बदसूरत है बदसूरत, तू मेरी बहन कहलाने के लायक नहीं है। थू। सुधा रोने लगी। वो पूरी जिंदगी रोती ही आई है। अविनाश नाम का लड़का सुधा को देखने के लिए आया। शमिता के कहने पर राधा अपने कमरे में ही बैठी हुई थी, क्योंकि शमिता ने उससे कहा था, बेटी तू कमरे के अंदर ही रहना, नहीं तो लड़के वाले सुधा से रिश्ता नहीं जोड़ेंगे। खैर अविनाश के साथ सुधा का रिश्ता तय हो गया, लेकिन उसके लिए बहुत ज्यादा दहेज देना पड़ा। उस बात को लेकर भी शमिता सुधा को ताने मारने लगी। सुधा मन ही मन सोचने लगी, अपने घर में तो मुझे शांति नहीं मिली, शायद ससुराल में जाकर मैं खुश रहूंगी। सुधा की शादी हो गई और शादी वाले दिन ही अविनाश ने राधा को पहली बार देखा और देखते ही उसके प्यार में पड़ गया।
यार मैंने इसे पहले क्यों नहीं देखा? कितनी गोरी है ये, कितने लंबे बाल हैं इसके। इससे पहले मिल लेता तो मुझे इस भूतनी से शादी नहीं करनी पड़ती।
लेकिन अब कुछ नहीं हो सकता था। सुधा अविनाश के साथ ससुराल चली गई और ससुराल पहुँचते ही सुधा की सास विमला ने सुधा को हज़ार काम थमा दिए। रसोई जाओ और सारे बर्तन मांजो, उसके बाद खाना बनाओ और उसके बाद पूरा घर साफ़ करो। मत भूलना कि तुम्हें इस घर की बहू सिर्फ़ और सिर्फ़ काम करवाने के लिए ही बनाया गया है। ठीक है माँ जी, नहीं भूलूँगी। सुधा बिना थके काम करने लगी। उसकी सास और उसका पति उसके छोटे छोटे बालों को लेकर मज़ाक उड़ाने लगे।
तुम्हारे बाल तो मुझसे भी छोटे हैं सुधा। <laughs>
ये तो पूरी नौकरानी लग रही है।
हाँ हाँ मुफ़्त की नौकरी। <laughs>
अविनाश मज़ाक उड़ाता ही गया और एक दिन उसके साथ राधा की मुलाकात हो गई। राधा को अपने लंबे बालों को लेकर बहुत अहंकार था। वो सुंदर भी थी। अविनाश को उससे प्यार हो गया और राधा भी अविनाश को पसंद करने लगी और एक दिन अविनाश और राधा ने शादी कर ली। राधा अविनाश के घर चली आई। ये देखकर सुधा को जैसे सदमा लग गया। राधा राधा तू मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती है? तूने मेरे पति से शादी कर ली। चुप रह, समझी ना? अविनाश तो तुझसे प्यार भी नहीं करता है, वो सिर्फ़ मुझसे प्यार करता है।
हाँ हाँ ऐसे बिना बाल की औरत से कौन प्यार करेगा? मुझे तो लंबे बालों वाली लड़कियाँ पसंद है।
सुधा बस अकेली चुपके से रोती रही। अगले दिन वो बाज़ार गई और देखा एक बूढ़ा आदमी जड़ी बूटी बेच रहे हैं।
जड़ी बूटी ले लो, बाल बढ़ाने वाली जड़ी बूटी सिर्फ़ पाँच रुपए में।
बाल बढ़ाने वाली जड़ी बूटी सिर्फ़ पाँच रुपए में, जरा देखूँ तो। सुधा को अपने बाल बढ़ाने थे, उसके लिए अब वो कुछ भी कर सकती थी। उसने बूढ़े आदमी से जड़ी बूटी खरीद ली। उस आदमी ने कहा,
इस जड़ी बूटी को ज़ोर ज़ोर से पीसना, पीसने से तेल निकलेगा, उस तेल को सोने से पहले अपने बालों पे लगाना।
जड़ी बूटी लेकर सुधा घर चली गई। रात को सभी सो गए और तभी सुधा ने जड़ी बूटी पीस कर तेल निकाला और उसे अपने सिर पर लगाकर सो गई। और अगले दिन सुबह नींद से उठने के बाद उसने देखा उसके सर पर जितने भी बाल थे वो सब झड़ गए हैं। सुधा को ज़ोर से रोना आ गया। ये क्या हो गया? मेरे सारे बाल झड़ गए। अब मैं क्या करूँ? सुधा ज़ोर ज़ोर से रोने लगी और उसे इस हालत में अविनाश, विमला और राधा ने देख लिया। ये क्या? तू पूरी तरह से गंजी हो गई?
छी, मैं देख नहीं पा रहा हूँ तुम्हारी तरफ़, मुझे उल्टी आ रही है।
सुधा, तुम निकलो यहाँ से। यहाँ तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है। तुम इस घर में रहोगी तो इस घर का नाम बदनाम होगा। सभी ने मिलकर सुधा को घर से निकाल दिया। सुधा रोती हुई एक जंगल में चली गई। जंगल में वो एक पेड़ के नीचे बैठकर रोने लगी। उसी पेड़ पर एक पंछी रहती थी। उसने सुधा को रोते हुए देखकर कहा, तुम रो क्यों रही हो? सुधा ने उस पंछी को सब कुछ बताया। रो मत, ज़्यादातर इंसान बुरे होते हैं, इसीलिए तो हम जंगल में रहते हैं। इस जंगल में सब कुछ है, बड़े से बड़ी बीमारी का इलाज है यहाँ। एक फल है, उसका रस निकालकर सर पर लगाने से बाल बड़े हो सकते हैं।
सच? कहाँ मिलेगा मुझे वो फल? मैं लाती हूँ। उस पंछी ने कुछ ही देर में सुधा को फल ला कर दिया। उस फल का रस निकालकर सुधा ने सर पर लगाया और उसके बाल उगने लगे। उसके बाल सर से पैर तक आ गए। काले लंबे घने बाल, ठीक जैसा सुधा चाहती थी। सुधा ने पंछी से कहा, अच्छी पंछी, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। मैं इस फल का रस लड़कियों को बेचना चाहती हूँ। उन लड़कियों को जिनके बाल नहीं उगते, ताकि उन्हें भी मेरी तरह परेशानियों का सामना न करना पड़े। सुधा जंगल से निकलकर फल का रस बेचने लगी और एक दिन उसे अविनाश और राधा ने देख लिया।
तुम सुधा हो ना?
हाँ क्यों?
अरे वाह, तुम्हारे इतने लंबे बाल कैसे हो गए?
इस फल का रस निकालकर सर पर लगाने से।
तुम बहुत खूबसूरत लग रही हो। क्या तुम मेरे साथ घर आना चाहोगी?
ये सब देख और सुनकर राधा को जलन हो रही थी। उसने फल का रस लिया और पूरी बोतल अपने सर पर डाल ली, लेकिन उससे असर उल्टा हो गया। उसके सारे बाल झड़ गए और वो गंजी हो गई। ये क्या हुआ मेरे साथ? मैं गंजी हो गई। बहुत अच्छा हुआ, यही लालच का नतीजा है। बचपन से आज तक तूने मुझे चैन से जीने नहीं दिया, अब देख कैसा लगता है। और हाँ अविनाश, मैं फालतू लोगों के साथ नहीं रहना चाहती, तुम रहो अपनी पत्नी के साथ। राधा का अहंकार मिट्टी में मिल गया। अविनाश को भी गंजी राधा के साथ ही रहना पड़ा और फल का रस बेचकर सुधा बहुत अमीर बन गई। चारों तरफ़ उसके बाल के चर्चे होने लगे और वो खुशी खुशी ज़िंदगी बिताने लगी।